Hello friends, welcome to our channel MNP knowledge school. Friends, आज के वीडियो में हम जानने जा रहे हैं LIC के नए प्लान बचत प्लस के बारे में। ये प्लान 15 मार्च 2021 को लॉन्च होने जा रहा है। ये वीडियो में हम आपको इस प्लान से जुड़े हर एक पहलू के बारे में बताएंगे। प्लान के फीचर्स क्या हैं, कौन इस प्लान को ले सकता है, इस प्लान की खास बातें क्या हैं और भी तमाम ज़रूरी बातें। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले एक बात आपको और बताना चाहेंगे। ये प्लान को समझने के लिए आपको वीडियो को पूरा बिना स्किप किए देखना होगा, क्योंकि इस प्लान में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसको आपको ध्यान से समझना पड़ेगा। हमने प्रयास किया है कि आपको पूरा डिटेल में इस प्लान को समझाया जाए, जिससे कि कोई कन्फ्यूजन आपके मन में ना हो। तो वीडियो काफ़ी इम्पोर्टेंट होगा, इसलिए आइए जल्दी से जानते हैं LIC के नए प्लान बचत प्लस के बारे में। फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन के बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फ्रेंड्स, LIC bachat plus जिसका प्लान नंबर है 861। सबसे पहले आप ये बिल्कुल कंफ्यूज मत होइएगा कि ये कोई यूलिप प्लान है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि यूलिप प्लान के नाम में प्लस शब्द जुड़ा होता है, लेकिन ये बताना चाहेंगे कि ये यूलिप प्लान नहीं है। ये प्लान 15 मार्च 2021 से शुरू हो रहा है। ये प्लान सिर्फ और सिर्फ 6 महीने यानी 180 दिन के लिए ही उपलब्ध होगा। ये एक नॉन लिंक्ड यानी कि ये एक यूलिप प्लान नहीं है, जैसा कि आपको बताया गया है। इसमें बोनस लॉयल्टी एडिशन के रूप में मिलेगा, साथ ही साथ लाइफ इंश्योरेंस भी होगा। इसमें Premium सिंगल Premium के रूप में दे सकते हैं, साथ ही साथ आप चाहें तो लिमिटेड Premium पेमेंट के रूप में भी दे सकते हैं, जिसमें आपको सिर्फ 5 साल Premium देना होगा। आइए बाकी डिटेल को जानते हैं। इससे पहले कि आपको प्लान की एलिजिबिलिटी कंडीशन बताएं, सबसे पहले आपको प्लान में जो ऑप्शन है उसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है, जिससे कि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। देखिए, जैसा कि आपको बताया गया था कि इस प्लान में Premium जमा करने के दो मोड हैं, एक है सिंगल Premium और दूसरा है लिमिटेड Premium. सिंगल Premium में आपको ऑप्शन ए और ऑप्शन बी मिलेगा।
सिंगल Premium में ऑप्शन ए और बी होगा। लिमिटेड Premium मोड की बात करें तो लिमिटेड Premium मोड में आपको दो ऑप्शन मिलेगा, ऑप्शन वन और ऑप्शन टू, यानी कि इन शॉर्ट सिंगल Premium में ऑप्शन ए और ऑप्शन बी है, वहीं लिमिटेड Premium में ऑप्शन वन और ऑप्शन टू है। अब आई होप आप आगे ऑप्शंस पर कंफ्यूज नहीं होंगे। अब आइए इस प्लान के एलिजिबिलिटी कंडीशंस को भी देख लेते हैं। देखिए, इस प्लान में जो मिनिमम बीमा होगा वो वन लाख सम एश्योर्ड का होगा और मैक्सिमम बीमा का कोई लिमिट नहीं है। अगर एज ग्रुप की बात करें तो मिनिमम एंट्री एज है वो सिंगल Premium के ऑप्शन ए और ऑप्शन बी के लिए 90 डेज़ है, यानी थ्री मंथ्स के बच्चे से आप ये प्लान स्टार्ट कर सकते हैं। और अगर लिमिटेड Premium मोड की बात करें तो ऑप्शन वन में मिनिमम एंट्री एज 90 डेज़ है, वहीं ऑप्शन टू में मिनिमम एंट्री एज 40 इयर्स है। मैक्सिमम एंट्री एज की बात करें तो सिंगल Premium के ऑप्शन ए में 44 इयर्स है, वहीं सिंगल Premium के ऑप्शन बी में 70 इयर्स है। वहीं अगर हम लिमिटेड Premium मोड की बात करें तो मैक्सिमम एंट्री एज ऑप्शन वन के लिए 60 इयर्स है और ऑप्शन टू के लिए 65 इयर्स है। अब पॉलिसी टर्म और Premium पेइंग टर्म के बारे में जान लेते हैं। सिंगल Premium मोड में ऑप्शन ए में अगर किसी की उम्र 40 ईयर से कम है तो उसको 10 से 25 ईयर का टर्म मिलेगा। अगर किसी की उम्र 41 से 44 के बीच में है तो उसको 10 ईयर से 16 ईयर का टर्म मिलेगा। लेकिन अगर वो ऑप्शन बी लेता है तो उसको पूरे एज ग्रुप के लिए 10 से 25 ईयर का टर्म मिल जाएगा। वहीं अगर लिमिटेड Premium मोड की बात करें तो ऑप्शन वन और ऑप्शन टू दोनों के लिए 10 से 25 ईयर का टर्म मिल जाएगा। और Premium पेइंग टर्म क्या है तो ऑप्शन ए और ऑप्शन बी में सिंगल Premium है और ऑप्शन वन और टू में फाइव ईयर आपको Premium देना होगा।
अब आइए Premium पेमेंट की मोड की बात करें तो सिंगल Premium में जमा कर सकते हैं आप इस प्लान में, और चाहें तो लिमिटेड Premium जिसमें पाँच साल तक Premium आप जमा कर सकते हैं। लिमिटेड Premium ऑप्शन में ईयरली, हाफ ईयरली, क्वार्टरली या मंथली मोड में Premium जमा कर सकते हैं। इस पॉलिसी में सरेंडर और लोन की सुविधा भी अवेलेबल है। सिंगल Premium में पॉलिसी आप कभी भी सरेंडर कर सकते हैं। वहीं लिमिटेड Premium पेमेंट वाले ऑप्शन में आपको सरेंडर की सुविधा दो साल का Premium जमा करने के बाद उपलब्ध होगा। वहीं अगर लोन की बात करें तो सिंगल Premium ऑप्शन में पॉलिसी होने के तीन महीने के बाद आप कभी भी लोन ले सकते हैं। वहीं लिमिटेड Premium ऑप्शन में लोन की सुविधा दो साल का Premium जमा करने के बाद उपलब्ध होगा। फ्रेंड्स, आप किस मोड में कितना Premium देंगे उसका एग्जाम्पल के साथ आपको नेक्स्ट वीडियो में समझाएंगे और बताएंगे, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी बड़ा हो गया है, इसलिए एज वाइज कितना Premium आएगा और क्या मैच्योरिटी में मिलेगा इसकी जानकारी आपको नेक्स्ट वीडियो में हमारी तरफ से मिल जाएगा। आई होप ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन के बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you, have a nice day and keep smiling.